RJ Studio के यूट्यूब चैनल, स्पॉटिफाई और अमेजॉन म्यूजिक के श्रोताओं, Mohabbatein stories behind the artist में हम आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। हम आपका स्वागत करते हुए एक बार फिर अपने कार्यक्रम से जोड़ना चाहते हैं। देवदास और पारो की सुनी अनसुनी कहानी सुनाना चाहते हैं। पारो की ससुराल मानिकपुर में है। वहां के जमींदार पारो के पति हैं। मानिकपुर में पारो का कैसा स्वागत होता है? पारो वहां पहुंचकर अपने देवदास को याद करती है या भूल जाती है? देवदास की दीवानगी उसे कहां तक ले जाती है? जानिए Mohabbatein stories behind the artist के इस एपिसोड में।
पारो, मैं तुम्हारी नजरों से ओझल हुआ और तुम मेरी जिंदगी से ओझल हो गई। अब तुम्हारे बिना ये गांव, ये हवेली और ये जीवन किसी काम का नहीं है। मैं यहां रहकर क्या करूंगा? किससे बातें करूंगा? गांव की गलियां, आम के बाग, तालाब का किनारा, ये सब मुझे उलाहना देंगे। मुझसे तुम्हारे बारे में पूछेंगे, मैं उन्हें क्या जवाब दूंगा? इसलिए मैं यहां से जाना चाहता हूं। तुम्हारा आना जाना तो इस गांव में लगा रहेगा। ये गांव तुम्हारा मायका है। पता नहीं अब तुमसे कब मुलाकात होगी। मैं कलकत्ते जा रहा हूं।
देवदास ने एक बार फिर गांव छोड़ दिया। पारो भी अपनी ससुराल मानिकपुर आ गई। उसके पति उम्र में बहुत बड़े हैं, लेकिन स्वभाव के बहुत अच्छे इंसान हैं। उन्हें देवदास और पारो के प्रेम प्रसंग के विषय में पता है। इसके बाद भी उनके प्रेम में कोई कमी नहीं आई। पारो ने उनके बच्चों को अपना लिया है। हवेली की मालकिन बन गई। हवेली से याद आया कि देवदास की हवेली एक बार फिर से सूनी हो गई है। उसे कलकत्ते से इतना स्नेह क्यों है पता नहीं। पारो की तो यही प्रार्थना है कि वो उसे भूलकर अपना घर बसा ले और अपने घर वापस आ जाए।
चुन्नीलाल, मुझे अपने साथ उस घर में ले चलो जहां तुम रोज शाम के वक्त जाते हो, अपना दिल बहलाते हो, पुराना गम भुलाते हो। मुझे भी वहीं ले चलो। <laughs> चुन्नीलाल को मुझ पर तरस आ गया और वो मुझे एक कोठे पर ले गया। कोठे पर जाने से पहले मेरे हाथ में एक गजरा बांध दिया। मैं कोठे की सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आ गया। चुन्नीलाल जहां मुझे लेकर आया वहां संगीत की महफिल सजी हुई थी। एक तवायफ रक्स कर रही थी। चाहने वाले उसकी हर अदा पर पैसे लुटा रहे थे। मैं भी उन लोगों की भीड़ में बैठ गया। तवायफ चुन्नीलाल को पहले से पहचानती थी। चुन्नीलाल ने मेरी पहचान तवायफ से कराते हुए बताया कि ये देवदास है, मोहब्बत में धोखा खाया है, इसलिए उदास है। मेरे पूछने पर तवायफ ने अपना नाम चंद्रमुखी बताया।
मेरा नाम चंद्रमुखी है Devdas. मेरे चाहने वाले कहते हैं कि मेरा चेहरा चाँद से भी सुंदर है। मेरी मुस्कान फूलों से अधिक रसीली है। <laughs> और मेरी अदा लाजवंती के जैसे शर्मीली है। ये कोठा मेरा दरबार है। यहाँ छोटे, बड़े, नवाब और सुल्तान सब आते हैं और मेरी मस्तानी आँखों में डूब जाते हैं। मैं सबको किनारे लगाती हूँ और अपने गीत संगीत से दिल बहलाती हूँ। Devdas, मैं तुम्हारी उदासी दूर कर दूँगी, दिल का हर गम मिटा दूँगी। बस मेरे पास आते रहना और मुझसे दिल लगाते रहना।
Devdas की चंद्रमुखी से पहली मुलाकात यादगार रही। Devdas के दिल में चंद्रमुखी की जगह तो बनी रही, लेकिन चंद्रमुखी के मन दर्पण को Devdas की छवि भा गई। चुन्नी लाल ने चंद्रमुखी के कोठे का रास्ता केवल एक बार बताया था। Devdas अब यहाँ बार बार आने लगा और अपना मन कोठे के नाच गाने से बहलाने लगा। लेकिन इसमें भी Devdas को सफलता नहीं मिली। उसका गम कम नहीं हुआ। इसलिए Devdas ने चुन्नी लाल की एक और बात मान ली और अपना खाली ग्लास उसके सामने रख दिया, जिसे चुन्नी लाल ने शराब से भर दिया। यहाँ से Devdas शराबी हो गया।
क्या? Devdas, तुम शराब पीने लगे? नहीं Devdas, नहीं। ये शराब बहुत बुरी चीज़ है, इसे छोड़ दो। ये प्यार को भुलाने के नाम पर इंसान को बीमार कर देती है। Devdas, तुमने शराब पीने के साथ कोठे पर जाना भी सीख लिया है। बेवफाई मैंने की है और सजा तुम अपने आप को दे रहे हो। ये ठीक नहीं है Devdas. उस तवायफ के कोठे से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। तुम्हारे पिताजी बीमार रहने लगे हैं। वैद्य जी ने उपचार करना बंद कर दिया है। भगवान के लिए तुम अपने गाँव वापस आ जाओ। पिताजी के अंतिम दर्शन कर लो। मैं भी गाँव आकर तुमसे मिल लूँगी।
तुम चिंता ना करो Paro, पिताजी की देखभाल करने के लिए बड़े भैया घर पर हैं। माताजी भी उनकी सेवा करती हैं। मेरे जाने से वो और दुखी होंगे। मेरी दशा देखकर उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। और तुम भी मुझे देखने की तमन्ना छोड़ दो। मेरी चिंता करने के लिए यहाँ चंद्रमुखी है। पता नहीं क्यों वो मुझसे स्नेह करने लगी है। मेरा विश्वास करो, मैं उससे प्रेम नहीं करता, लेकिन वो बहुत अच्छी और बहुत प्यारी है। उसकी सादगी और भोलापन मुझे बार बार उसके कोठे तक ले जाता है। वहाँ जाकर मैं तुम्हें भूलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन भूल नहीं पाता।
हाँ Paro, Devdas तुम्हें भूल नहीं पा रहा है। मैंने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुन लिया है, बहुत कुछ जान लिया है और तुम्हारी मोहब्बत को मान लिया है। ये सब कुछ मुझे Devdas ने बताया है। वो मेरे कोठे पर आकर तुम्हारी ही चर्चा करता है। मैंने उसके मन में झाँक कर देखा है। वो तुम्हें चाहता नहीं, बल्कि तुम्हारी पूजा करता है। Devdas के इस चरित्र ने उसे मेरी नज़रों में देवता बना दिया है। मेरा मन भी कहता है कि मैं Devdas की पूजा करूँ, लेकिन Devdas किसी की सुनता ही नहीं। तुम्हारे प्रेम में अपने आप को मिटा रहा है। ये शराब सौतन बनकर उसके पीछे पड़ी है। मैं क्या करूँ? Paro, तुम्हारे Devdas को कैसे संभालूं?
Paro, तुम चंद्रमुखी की बातों में ना आना। मैं यहाँ ठीक हूँ, बस तुम्हें याद करता रहता हूँ।
यही दशा मेरी है Devdas. मैं भी तुम्हें बहुत याद करती हूँ। तुम मेरे लिए अपना जीवन बेकार ना करो। लौट आओ। समय से समझौता कर लो और अपना घर बसा लो।
Paro और Devdas के बीच शरीर का नहीं, आत्मा का संबंध है। इसलिए वो दूर रहकर भी एक दूसरे के लिए फिक्रमंद थे। वक्त हाथ से निकलता गया। Devdas ने चंद्रमुखी के कोठे पर जाना नहीं छोड़ा। सच तो यह है कि उसकी दशा देखकर चंद्रमुखी ने ही उसे नहीं छोड़ा। Devdas ने अपने आप को शराब में डुबो लिया है। वो समझ रहा था कि वो शराब को पी रहा है, लेकिन सच तो यह है कि शराब ही उसे पिए जा रही है। धीरे धीरे Devdas बीमार पड़ने लगा। इस दौरान उसके पिताजी का देहांत हो गया। यह दुखद समाचार लेकर धर्मदास उसके पास आया और गाँव वापस ले गया। पिताजी का अंतिम संस्कार बड़े भाई साहब कर चुके थे। माताजी ने भी हवेली छोड़ दी। वो बनारस में भोले बाबा की शरण में चली गई और वहीं रहने लगी। इस हवेली में अब किसी को Devdas की ज़रूरत नहीं थी। फिर भी वो वहाँ रुका हुआ था। शायद इसलिए कि उसे Paro का इंतज़ार है।
प्रतीक्षा तो मुझे भी है Devdas. उस पल की, जिस पल मैं तुम्हें अपनी आँखों से देखूँ, तुम्हारी दिशा और दशा दोनों को बदल दूँ। मुझे तुम्हारे गाँव आने की खबर मिल गई है। बस एक दिन और मेरा इंतज़ार करना। कल मैं तुम्हारे पास आ जाऊँगी।
Paro, तुम्हारे लिए ना जाने कितने कल और कितने पल की प्रतीक्षा कर सकता हूँ। तुम्हारी प्रतीक्षा के लिए ही मुझे ये जीवन मिला है। मैं कल तक उसी तालाब के पनघट पर बैठा रहूँगा, जहाँ हम दोनों खेलते हुए बचपन से बड़े हुए हैं।
मैं भी कल का सूरज उसी पनघट पर देखूँगी। मैं घर से निकल चुकी हूँ Devdas, तुम्हें देखने के लिए, कलकत्ते के दलदल से बचाने के लिए और तुम्हारा घर बसाने के लिए।
मैंने पनघट पर चाँद को निहारते हुए रात गुजार दी। सुबह होते ही चाँद चला गया और सूरज आ गया। थोड़ी ही देर में Paro भी वहाँ आ गई। हम दोनों कुछ पल के लिए एक दूसरे को मौन निहारते रहे। शायद इसलिए कि हम दोनों के पास कहने के लिए कुछ बचा नहीं था। फिर भी हम दोनों मिले हैं तो भला कब तक मौन रहकर एक दूसरे को पीड़ा पहुंचाते। इसलिए बोलने की पहल मैंने ही की और Paro से पूछा, तुम कैसी हो?
मैं भी इसी मौन को तोड़ना चाहती थी, लेकिन मुझे शब्द नहीं मिल रहे थे। Devdas ने जब पूछा कि तुम कैसी हो, तो मुझे कहना पड़ा, मैं अच्छी हूँ। मैंने भी पलटकर Devdas से पूछ लिया, तुम कैसे हो? तो उसने भी यही जवाब दिया, मैं अच्छा हूँ। इससे पता चलता है कि हम दोनों एक जैसा सोचते हैं, लेकिन इस वक्त हम दोनों ने एक जैसा झूठ बोला है। ना Devdas के बिना Paro अच्छी है और ना Paro के बिना Devdas अच्छा है।
हाँ Paro, यही सच है कि हम दोनों एक दूसरे के बिना अच्छे नहीं रह सकते, लेकिन अब हम दोनों को एक दूसरे के बिना ही रहना पड़ेगा।
Devdas, तुमने चंद्रमुखी के बारे में जो कुछ बताया है उससे मेरे मन में कोई ईर्ष्या नहीं जागी, बल्कि मुझे तसल्ली हो गई कि परदेस में तुम्हें कोई अपना मिल गया है। तुम चंद्रमुखी की जितनी तारीफ करते हो उससे तो यही लगता है कि वो भली लड़की है। उससे मिलने जुलने पर मुझे कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन आपत्ति तुम्हारी शराब से है। मेरी एक बात मानो, तुमने जो अपने आप को शराब की बोतल में बंद कर लिया है उससे बाहर निकल आओ, शराब छोड़ दो। मैं ये नहीं कहूँगी कि तुम चंद्रमुखी के कोठे पर जाना छोड़ दो, लेकिन शराब को त्याग दो। तुम्हें मेरी कसम Devdas.
Paro, तुमने अपनी कसम देकर मुझे मजबूर कर दिया, वरना अब मेरे पास जीने का कोई सहारा नहीं बचा।
Devdas कुछ दिनों के लिए कलकत्ता से अपने गाँव वापस आ गया और मेरा कोठा सूना हो गया, क्योंकि अब मेरे कोठे पर दूसरों के लिए नाच गाना नहीं होता। मैं सिर्फ़ अपने Devdas के लिए ही नाचती हूँ और गाती हूँ। दूसरों के लिए अब मैं तवायफ नहीं। ये मेरा त्याग नहीं, Devdas के प्रति प्रेम है। नारी की वो भावना है जिसे नारी ही समझ सकती है। Paro, Devdas पर तुम्हारे प्रेम का पहला अधिकार है, परंतु प्रेम मैंने भी किया है। इसीलिए मुझे भी Devdas की दासी बनने का अधिकार है। ये अधिकार मुझसे न छीनना। मैं Devdas की प्रतीक्षा कर रही हूँ।
Paro शराब न पीने का वादा मैं निभाता रहूँगा, लेकिन चंद्रमुखी मेरी प्रतीक्षा कर रही है। अब मुझे जाने दो।
मैं जानती हूँ Devdas, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए चंद्रमुखी का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया है। तवायफ का कोठा कोई अच्छी जगह नहीं होती। ये जानते हुए भी मैं तुम्हें वहाँ जाने से नहीं रोकूँगी। चंद्रमुखी का कोठा तुम्हारे लिए किसी मंदिर से कम नहीं, जहाँ तुम्हें जीवन दान मिलता है।
मेरी प्रतीक्षा के पल मुझे डराने लगे। मैं अपने कोठे में अकेली हो गई। लोगों का आना पहले से ही बंद हो गया था, इसलिए अब सुबह शाम का पता ही नहीं चलता। आँखें दिन रात दरवाजे पर टिकी रहती हैं। Devdas को ढूंढती रहती है।
Paro, ब्याह के बाद अब तुम पराए घर की लाज हो। तुम्हारा अधिक मेरे साथ रहना ठीक नहीं है। दुनिया Devdas को कितना भी बुरा कहे, लेकिन Devdas अपनी Paro के लिए एक शब्द भी बुरा नहीं सुन सकता। इसलिए अब तुम जाओ और मुझे भी आज्ञा दो। मेरी ट्रेन का समय हो गया है, मुझे वापस कलकत्ता जाना है, चंद्रमुखी के पास।
जाओ Devdas, माँ काली तुम्हारी रक्षा करेगी। दुर्गा दुर्गा।
कलकत्ते में विदा लेते हुए एक दूसरे से दुर्गा दुर्गा कहते हैं। मैं भी यही पुकारते हुए Paro से अलग हो गया। Paro जब डोली पर विदा हो रही थी तो मैं उसे जाते हुए देख रहा था। आज Paro मुझे जाते हुए देख रही है। शायद मैं उससे हमेशा के लिए विदा हो रहा हूँ। Paro मुझे बहुत देर तक देखती रही। मैं तांगे पर बैठकर बहुत दूर निकल गया। Paro फिर भी खड़ी रही। मैं बीमार हूँ, इसलिए मेरी देखभाल के लिए धर्मदास मेरे साथ जा रहा है। हम दोनों कलकत्ते की ट्रेन में बैठ गए और ट्रेन कलकत्ते के लिए रवाना हो गई।
Devdas मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मेरी आँखें दूर धुंधलके में उसे खोजती रहीं और मैं कब बेहोश होकर गिर गई पता ही नहीं चला। आँखें खुली तो मैंने अपने आप को अपने पति के घर मानिकपुर में पाया। वैद्य जी मेरा उपचार कर रहे थे और मैं Devdas के बारे में विचार कर रही थी।
देवदास भी कलकत्ते आकर अपने गेस्ट हाउस में रुक गया। धर्मदास उसकी सेवा से ज़्यादा चिंता करने लगा। शराब की लत उसे सताने लगी, लेकिन पारो को दिया हुआ वचन नहीं तोड़ा। चंद्रमुखी ये जानकर बहुत खुश हुई कि देवदास ने शराब छोड़ दी है। उसने पारो को ढेर सारी दुआएँ दी। देवदास की बढ़ती बीमारी को देखकर चंद्रमुखी हकीम साहब को हाल बताकर दवा ले आई है। लेकिन देवदास का शरीर दवा और दारू दोनों मांग रहा है। फिर भी उसने शराब को हाथ नहीं लगाया। देवदास की शराब से यह दूरी बीमारी को बढ़ाने लगी। मुँह से अब थूक की जगह खून निकलने लगा। वो अपना दर्द, अपना गम चंद्रमुखी से छिपा ही रहा था। अब इस खून को भी छिपाना पड़ेगा। चंद्रमुखी देवदास के लिए पागल हुई जा रही थी। वो उसे समझाने लगा कि जाते हुए मुसाफिर को कोई रोक नहीं सकता। कटी हुई पतंग कभी वापस हाथ में नहीं आती। लेकिन चंद्रमुखी पारो से ज़्यादा जिद्दी है।
चंद्रमुखी, मैं तुम्हारी इस जिद को सलाम करती हूँ। मैंने देवी माँ के हमेशा चरण स्पर्श किए हैं। अगर तुम मुझे कहीं मिल गई तो मैं तुम्हारे चरणों में भी अपना माथा टेक दूँगी। तुम मेरे लिए किसी देवी से कम नहीं हो। अब देवदास तुम्हारे भरोसे है। उसका जीवन बचाना तुम्हारा ही काम है। चंद्रमुखी, मैं तुम्हारी भावनाओं को समझ सकती हूँ और उनका सम्मान भी करती हूँ। अगर जीवन में कभी मौका मिला तो अपने देवदास का हाथ तुम्हारे हाथ में सौंप दूँगी। ये सब कुछ मैं अपनी खुशी से करूँगी। तुमसे कोई बैर भाव नहीं रखूँगी। तुम्हें अपनी सौतन भी नहीं समझूँगी। छोटी बहन मानकर तुम्हें आशीर्वाद दूँगी, तुम्हारा ब्याह रचा दूँगी, घर बसा दूँगी। देवदास को तुम्हारे घर में देखकर मुझे ऐसा ही आनंद मिलेगा कि जैसे देवदास मेरे साथ मेरे घर में हो। चंद्रमुखी, तुम मुझसे मिलना ज़रूर।
हाँ पारो, मैं तुमसे ज़रूर मिलूँगी। इस जन्म में ना सही, अगले जन्म में हमारा मिलन निश्चित होगा, क्योंकि हम दोनों देवदास के लिए ही बने हैं। देवदास तुम्हारे लिए प्रेम है और मेरे लिए श्रद्धा। अगली बार मैं देवदास के साथ तुम्हारे गाँव अवश्य आऊँगी।
हाँ चंद्रमुखी, तुम पारो से एक बार ज़रूर मिलना। वो तुम्हें मेरे बारे में बहुत कुछ बताएगी। उसकी बातों से ऐसा लगेगा जैसे मैं कोई देवता हूँ, <laughs> लेकिन मैं तो बहुत खराब इंसान हूँ। अपनी ज़िंदगी में सबका दिल दुखाया है।
माता पिता को दुख पहुँचाया है, पारो का दिल तोड़ा है और अब तुम्हें परेशान करने यहाँ आ गया हूँ। तुम पारो की बात पर विश्वास मत करना। मुझे अच्छा इंसान बिल्कुल ना समझना, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि मुझे अभी इसी वक्त अपने दिल से, अपने घर से निकाल दो। इसी में तुम्हारी भलाई है।
मेरी तरह चंद्रमुखी ने भी Devdas की किसी भी बात का बुरा नहीं माना और ना ही Devdas की बात मानकर उसे घर से निकाला। चंद्रमुखी ने Devdas के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया है। वो तवायफ से एक मामूली लड़की बन गई है। उसके जीवन का मकसद Devdas की सेवा करना है, उसको पूजना है।
सचमुच चंद्रमुखी मुझे अपना देवता समझकर पूजने लगी है। मैं देवता तो नहीं बन सकता, लेकिन वो मेरी नज़रों में देवी ज़रूर बन गई है। इससे पहले कि इस देवी के प्रति मेरे दिल में श्रद्धा जाग जाए, मुझे इस मंदिर जैसे घर को छोड़ देना चाहिए। चंद्रमुखी का घर ही नहीं, मुझे कलकत्ता भी छोड़ देना चाहिए। जैसे मैंने अपने गाँव को छोड़ दिया, हवेली छोड़ दी है, पारो को भी छोड़ दिया है, पारो के कहने से शराब छोड़ दी है। ऐसे ही अब चंद्रमुखी को भी छोड़ना पड़ेगा। कलकत्ते से मुझे कहाँ जाना है, पता नहीं।
ऐसे गुमनाम सफ़र के लिए Devdas निकल पड़ा। उसके साथ धर्मदास था। पारो को Devdas से इस गुमनामी के सफ़र की उम्मीद नहीं थी। लेकिन क्या करें? Devdas ने कोई भी काम उम्मीद के मुताबिक किया ही नहीं। चंद्रमुखी Devdas के लिए दवा लेने घर से बाहर गई थी। लौटकर आई तो उसने देखा कि घर में Devdas है ही नहीं। बिस्तर पर एक खत और ढेर सारे रुपए रखे हैं। चंद्रमुखी ने हैरानी से उन रुपयों को देखा। फिर खत पढ़ने लगी, जिसमें लिखा था, चंद्रमुखी, Devdas अब हमेशा के लिए जा रहा है। तुमने मेरा बहुत साथ दिया, प्यार दिया, लेकिन मैं सब कुछ लौटा रहा हूँ। बदले में कुछ रुपए भी दे रहा हूँ। इसे तुम अपनी सेवा का मोल न समझना। तुमने मेरे लिए नाच गाना बंद कर दिया है। मैं जानता हूँ ज़िंदगी जीने के लिए रुपयों की बहुत ज़रूरत होती है। चंद्रमुखी, मुझे इस बात का अफसोस हमेशा रहेगा कि मैं तुम्हारे काम ना आ सका। मेरे अचानक चले जाने का बुरा न मानना। मैं बहुत बुरा आदमी हूँ, इसलिए मुझे याद भी ना करना। तुम्हारा Devdas.
अब बुरा मानने के लिए बचा ही क्या है Devdas? मैंने तुम्हें अपना सब कुछ समझा, लेकिन तुमने पराया समझकर छोड़ दिया। मेरी सेवा में अवश्य कोई कमी रही होगी, तभी मैं तुम्हें अपने घर में रोक नहीं पाई।
मेरा प्रेम तुम्हारे लिए बंधन नहीं बन पाया। मैं तवायफ बनकर भी तुम्हें अपने मोहपाश में नहीं बाँध सकी। मेरा गीत, संगीत, नृत्य और भाव भंगिमा तुम्हारे किसी काम नहीं आया। तुम्हारे जाने से ऐसा लगा जैसे मैं किसी पत्थर में भावना पैदा करने की कोशिश कर रही थी। मैं भूल गई थी कि पत्थर मौन रहता है, निर्दयी होता है। पत्थर का काम चोट पहुंचाना और जख्म देना होता है। वो मुझे मिल चुका है। ठीक है देवदास, पारो की तरह मैं भी तुम्हारे लिए प्रार्थना ही कर सकती हूँ कि तुम जहाँ भी रहो, खुश रहो। कभी कलकत्ते आना हो तो इस गली में ज़रूर आना। एक जोगन तुम्हारी प्रतीक्षा करती मिलेगी।
मैं धर्मदास के साथ ट्रेन में बैठ गया। ट्रेन चलने लगी। चलती हुई ट्रेन से झाँक कर देखा और कलकत्ते को सलाम किया। धर्मदास बार बार पूछता रहा कि हम कहाँ जा रहे हैं। मैं एक ही जवाब दोहराता रहा, पता नहीं किस्मत जहाँ ले जाए वहाँ चला जाऊँगा। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि इसी ट्रेन में एक बार फिर चुन्नीलाल से मुलाकात हो गई। आदत के मुताबिक वो शराब पीता रहा और मुझे ललचाता रहा। मैं अपनी कसम पर कायम रहा और शराब को हाथ नहीं लगाया। चुन्नीलाल अगले स्टेशन पर उतर गया और शराब की दो बोतलें मेरे लिए छोड़ गया। मेरी तबीयत जो पहले से ही बहुत बिगड़ चुकी थी, अब अब खून उगलने लगी है। बुखार से बदन तप रहा है। धर्मदास मेरी सेवा करते करते सो गया। जिस्म का दर्द, बिगड़ी हुई तबीयत और मुँह से निकलता हुआ खून मुझे खुदकुशी करने पर मजबूर कर रहा था। ट्रेन से कूदकर जान देना ठीक नहीं समझा, इसीलिए शराब पीकर मर जाना स्वीकार कर लिया। बरसों का प्यासा जैसे नदी का पानी देखकर पागल हो जाता है, मैंने भी शराब की बोतल देखकर आपा खो दिया और चुन्नीलाल की छोड़ी हुई दोनों बोतलें जरा देर में पीकर खाली कर दी। ट्रेन अपनी रफ्तार से चल रही थी, पता नहीं कौन कौन से शहर पार कर चुकी थी। रात का वक्त था, धर्मदास गहरी नींद में सोया हुआ था और ट्रेन प्रतापगढ़ के स्टेशन पर रुक गई। मुझे याद आया कि पारो की ससुराल यहीं कहीं है। मैं धर्मदास को छोड़कर ट्रेन से उतर गया।
ये देवदास की दीवानगी थी या आखिरी इच्छा, पता नहीं। वो स्टेशन से बाहर निकलकर किसी बैलगाड़ी वाले से मानिकपुर चलने को कहता है। पैसे के लालच में बैलगाड़ी वाला भी देवदास को लेकर मानिकपुर की तरफ़ चल दिया। रास्ते में देवदास की तबीयत बिगड़ती रही। देवदास शराब के नशे में बेसुध खून उगलता रहा।
मानिकपुर आकर उसने देवदास को जगाया और बताया कि जमींदार साहब की हवेली आ गई है। बताइए आपको कहाँ जाना है? देवदास ने उससे कुछ नहीं कहा। उसे पैसे देकर रवाना कर दिया।
पिताजी के स्वर्गवास के बाद माताजी बनारस में रहने लगी थीं। धर्मदास मुझे कहता रहा कि मैं भी इस धर्म नगरी में जाकर अपना अंत सुधार लूँ। वैसे भी लोग ज़िंदगी के आखिरी समय किसी मंदिर की चौखट पर माथा टेकते हैं। मैंने भी वही किया। माथा टेकने मंदिर चला आया हूँ। मेरे लिए पारो के घर से बड़ा मंदिर और क्या हो सकता है? वो मुझे देखे ना देखे, मैं उसे देखते हुए मर जाना चाहता हूँ। इसलिए मानिकपुर में उसकी हवेली के सामने आ गया हूँ।
देवदास पारो की हवेली के बाहर एक पेड़ के नीचे चबूतरे पर आकर लेट गया और उसे पुकारता रहा। उसके बदन में जान तो थी, लेकिन ताकत नहीं थी। इसलिए उसकी आवाज़ गले से बाहर नहीं निकल पाई और पारो को सुनाई नहीं दी। वो अनजाने में अपने बिस्तर पर सोती रही और देवदास पेड़ के नीचे ज़िंदगी से संघर्ष करता रहा।
पारो पारो, मैं कब से तुम्हें पुकार रहा हूँ? तुम सुनती क्यों नहीं? मेरे पास आती क्यों नहीं? देखो मैं कितनी दूर से तुम्हारे पास आया हूँ, तुम्हें आखिरी बार देखने। पारो, मैं तुम्हें देखने के बाद फिर किसी को नहीं देखूँगा। ईश्वर के दर्शन भी नहीं करूँगा। सिर्फ़ तुम्हें देखने के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी से मोहलत मांगी है। अब मेरे पास वक्त नहीं है। मौत ने मुझे पकड़ लिया है, अपने जाल में जकड़ लिया है। इससे पहले कि मेरी आँखें बंद हो जाए, मेरे सामने आ जाओ पारो, मेरे सामने आ जाओ पारो।
देवदास की पुकार हवेली की ऊँची दीवारों से टकराती रही, लेकिन मुझ तक नहीं पहुँची। अनजाने में मुझसे ये कैसा पाप हो गया। मेरा देवता रात भर दरवाजे पर खड़ा रहा और मैंने उसे देखा तक नहीं।
हाँ पारो, ये तूफानी रात तुम्हें पुकारते हुए गुजर रही है। सुबह होने वाली है, लेकिन मुझे यह सुबह नसीब नहीं होगी। शायद तुम्हें देखना भी मेरी किस्मत में नहीं होगा। पारो, अगर मैं तुम्हें जीते जी ना देख सकूँ, तो तुम मुझे मरने के बाद ज़रूर देख लेना। हो सके तो मेरा अंतिम संस्कार भी करा देना।
आज ऐसा लगा जैसे वक्त से पहले सूरज निकल आया हो। चारों तरफ़ उजाला फैल गया। हवेली के बाहर लोगों का शोर सुनाई देने लगा। उस शोर से Paro की भी आँख खुल गई। पूछने पर पता चला कि हवेली के बाहर के पेड़ के चबूतरे पर रात के अंधेरे में कोई परदेसी आया था। बीमार था, खून उगलता रहा और तड़प तड़प कर मर गया। किसी ने बताया कि वो तालशोनापुर का रहने वाला है और उसका नाम Devdas है। ये नाम सुनकर Paro चौंक गई और Devdas को पुकारते हुए अपने कमरे से बाहर की तरफ़ भागने लगी। सब लोग उसे रोकने लगे। दरबान ने हवेली का दरवाज़ा बंद कर दिया। Paro बेबस, असहाय दरवाजे से सर पीटती रही, रोती रही, Devdas को पुकारती रही। वापस अपने कमरे की तरफ़ भागी। अपने पति जमींदार साहब के पैरों पर गिर पड़ी, उनसे विनती करने लगी। वो Paro की दशा को समझ गए। उन्होंने उसके मौन को सुन लिया। उन्हें उस पर तरस आ गया और विनती की लाज रख ली। जमींदार साहब ने सम्मान के साथ Devdas के अंतिम संस्कार की व्यवस्था करा दी और Paro को उसके अंतिम दर्शन की मोहलत भी दे दी। Paro ने बहते हुए आंसुओं के साथ Devdas को आखिरी बार देखा। उसे आखिरी बार पुकारा और इसके बाद लोग उसे गंगा घाट पर ले गए, जहाँ Devdas का अंतिम संस्कार कर दिया गया। Devdas Paro को छोड़कर चला गया, लेकिन Paro ने Devdas को नहीं छोड़ा। उसे अपने दिल में हमेशा के लिए बसा लिया और Devdas को यह वचन भी दिया कि Paro जब तक ज़िंदा रहेगी, Devdas के साथ उसके मन का, उसके दिल का और उसकी आत्मा का संबंध बना रहेगा। Paro ने अपना वचन मरते दम तक निभाया। आखिरी सांस तक Paro अपने Devdas की पूजा करती रही और उसी को याद करते हुए अपने जीवन का अंत किया।
Devdas ने अपना अंत करके एक ऐसी प्रेम कथा को जन्म दिया, जिसमें Devdas और Paro का प्रेम अमर हो गया। इतिहास के पन्नों में, साहित्य के शब्दों में, प्रेम कहानियों में, लोक कथाओं में Devdas और Paro का प्रेम वेद की ऋचाओं की तरह पढ़ा और सुना जाता है। चंद्रमुखी का नाम भी Devdas की प्रेम कथा में शामिल हो गया। Devdas की प्रेम कथा मेरे लिए उस पतित पावनी गंगा की तरह है, जिसमें नहाकर हर कोई पवित्र हो जाता है। मैं भी पवित्र हो गई हूँ। चंद्रमुखी अब तवायफ से Devdas की जोगन बन गई है। Devdas और Paro के प्रेम की ये अमर ज्योत सदियों तक जलती रहेगी।
Devdas और Paro का यह प्रेम प्रसंग यहीं पर समाप्त होता है। इसके बाद Mohabbatein stories behind the artist एक नई कहानी, नए किरदार और नए विचार के साथ RJ Studio के यूट्यूब चैनल, स्पॉटिफाई और अमेजॉन म्यूजिक पर आपसे निरंतर मिलता रहेगा। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सुनते रहिए Mohabbatein stories behind the artist.